The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Live Tv और मैं हूँ आपके साथ मुनमुन रहमान। पीएम मोदी इस वक्त अमेरिकी दौरे पर हैं। अमेरिकी दौरे के वक्त पीएम मोदी को लेकर लगातार कई तरह की खबरें आ रही हैं। गोदी मीडिया आपको लगातार ये दिखा रहा है कि पीएम मोदी का भव्य स्वागत हुआ है, पीएम मोदी को लेकर डिनर जो है वो अरेंज किया गया है, पीएम मोदी की तारीफों में कसीदे पढ़े जा रहे हैं, पीएम मोदी ये, पीएम मोदी वो, इस तरह की बातें, इस तरह की खबरें जो है वो आपको दिखाई जा रही हैं। लेकिन इस बीच एक ऐसी खबर आ रही है जो गोदी मीडिया आपको नहीं दिखाएगा। न्यूयॉर्क की सड़कों पर पीएम मोदी का विरोध जो है वो साफ-साफ देखने को मिला। न्यूयॉर्क की सड़कों पर ट्रक्स को देखा गया, जिनमें कुछ ट्रक्स बिलबोर्ड लगा करके पीएम मोदी का विरोध कर रहे थे। इसमें कई तरह के मुद्दे, कई तरह के सवाल उठाए गए। इनमें से एक मुद्दा पहलवानों का भी उठाया गया, जिसमें पूछा गया कि महिला पहलवान अपने ही मंत्री के खिलाफ यौन शोषण, यौन आरोपों को लेकर प्रदर्शन कर रही थी और उस वक्त उन्हें डिटेन किया गया, जो कि बेहद शर्मनाक है। तो यहां पर आप देख रहे हैं कि पीएम मोदी का अमेरिकी दौरा जो है वो लगातार चर्चा में बना हुआ है। सिर्फ इस वजह से नहीं कि उनका भव्य स्वागत हो रहा है, उनकी तारीफ में लोग कसीदे पढ़ रहे हैं, इस वजह से भी कि पीएम मोदी का लगातार विरोध जो है वो वहां पर हो रहा है और उसकी अलग-अलग तस्वीरें सामने आ रही हैं। न्यूयॉर्क से जो तस्वीरें सामने आ रही हैं वो आपके सामने रख रहे हैं। पहलवानों का मुद्दा भी इसमें उठाया गया है। पहलवान लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं अपने ही मंत्री बृजभूषण सिंह के खिलाफ, जो कि बीजेपी के सांसद हैं और डब्ल्यूएफआई के पूर्व अध्यक्ष हैं। लगातार उनके खिलाफ यौन उत्पीड़न के आरोप लग रहे हैं, यौन शोषण के आरोप लग रहे हैं, गवाहियां भी दी जा रही हैं, कई सबूत भी पेश हो चुके हैं और उसको लेकर अब पीएम मोदी की बीजेपी की किरकिरी जो है वो विदेशों में भी हो रही है। सबसे पहला ट्वीट अर्जुन सेठी का देखिए। यहाँ पर 3 से 4 तस्वीरें अर्जुन सेठी शेयर करते हैं और लिखते हैं, trucks in New York spreading truth about Modi. यहाँ पर लिखा है कि जो ट्रक्स हैं न्यूयॉर्क में वो मोदी के खिलाफ जो हैं वो सच को उजागर कर रहे हैं, सच फैला रहे हैं। अब इन ट्रक्स पर ऐसा क्या लिखा है जिससे मोदी को लेकर लगातार विरोध जो है वो साफ-साफ दिख रहा है। एक एक करके ट्रक्स की तस्वीरें मैं आपको दिखाऊंगी। यहाँ पर सबसे पहला देखिए, पहलवानों को, पहलवानों के प्रदर्शन का जिक्र किया है। इसमें वही तस्वीर है जो पहलवान, जब पहलवानों ने, अ, संसद मार्च करने की कोशिश की थी और वक्त, उस वक्त उन्हें डिटेन कर लिया था। कई तरह की तस्वीरें आई थी, महिला पहलवानों के साथ जो व्यवहार किया गया, जिस तरीके से उनके साथ सुलूक किया गया, उसे लेकर कई तरह की आलोचना जो है बीजेपी को झेलनी पड़ी और अब विदेशों में भी ये मुद्दा जो है वो गूंज रहा है। तो यहाँ पर लिखा है कि हे जो ask Modi why female Olympians were detained while protesting sexual assault by his own minister. Hashtag uh, Brijbhushan Singh, hashtag Prime Minister of India. तो यहाँ पर, अ, जो ये बिलबोर्ड्स हैं उसमें पीएम मोदी को क्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया का नाम करार दिया है। हालांकि इन चीज़ों का हम समर्थन नहीं करते, The Live Tv इन चीज़ों का समर्थन नहीं करता है। इसी के साथ यहाँ पर लिखा गया और पूछा गया कि आस्क मोदी, मोदी से पूछिए कि जब, उन्हीं के मंत्री के खिलाफ महिला पहलवान प्रदर्शन कर रही थी और उन्हें किस तरीके से डिटेन कर लिया, ऐसा क्यों हुआ? तो महिला पहलवानों को जिस तरीके से डिटेन किया गया और जो कुछ उनका प्रदर्शन है वो कहीं ना कहीं उसकी गूंज विदेशों में भी देखने को मिल रही है और बीजेपी को वहां पर भी मुंह की खानी पड़ रही है। एक और यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन पर तस्वीर देख रहे हैं, इसमें उमर खालिद की तस्वीर है और यहाँ पर लिखा है Ask Modi why student activist Umar Khalid has been prison for thousand days without trial. तो यहाँ पर लिखा गया है कि मोदी से पूछिए कि स्टूडेंट एक्टिविस्ट उमर खालिद जेल में 1000 दिन से बिना ट्रायल के क्यों बंद है। तो उमर खालिद का भी यहाँ मुद्दा है। एक और तस्वीर यहाँ पर आप देखिए जिसमें लिखा है कि hashtag crime minister of India. तो न्यूयॉर्क की सड़कों पर पीएम मोदी का विरोध आप साफ-साफ देख सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर एक और तस्वीर है। अब इस तस्वीर में, इस बिलबोर्ड में लिखा है कि हे जो क्वेश्चन 2005 से 2014 तक मोदी को अमेरिका में प्रतिबंधित क्यों किया गया, यानी कि उन्हें बैन क्यों किया गया। यहाँ पर उत्तर दे रखा है कि धार्मिक स्वतंत्रता के विशेष रूप से गंभीर उल्लंघन के लिए मोदी को जो है 2005 से 2014 तक जो है उन्हें वीज़ा नहीं मिला था, अमेरिका जाने की परमिशन नहीं मिली थी, लेकिन पीएम बनने के बाद वो अमेरिका गए। यहाँ पर लिखा है कि एकमात्र एकमात्र व्यक्ति जिसे इन आधारों पर वीज़ा देने से इनकार कर दिया था। Hashtag prime minister of India. कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर की जा रही हैं, कई बिलबोर्ड्स में अलग अलग तरह की तस्वीरें हैं, अलग अलग मुद्दों को उजागर किया है और कई तरह की बातें जो हैं वो पीएम मोदी से पूछी गई हैं, जो कि साफ साफ दिखाता है कि किस तरीके से पीएम मोदी की छवि को किस तर, कितना फर्क पड़ रहा है। जो कुछ भारत में हो रहा है उस पर विदेश में कड़ी नजर बनाए रखे हुए है और उनके वहां के जो नागरिक हैं उसे लेकर अब पीएम मोदी से सवाल पूछ रहे हैं। इसी के साथ कुछ लोग इन तस्वीरों को ट्वीट करते हुए क्या कुछ कमेंट कर रहे हैं, कैप्शन लिख रहे हैं, ये भी आपके सामने रख रहे हैं। आबिद अली इन तस्वीरों को शेयर करते हुए लिखते हैं कि hashtag crime minister Modi is trending in New York, यानी कि क्राइम मिनिस्टर मोदी न्यूयॉर्क में ट्रेंड कर रहा है। No PM has got this kind of response on the state visit. किसी पीएम ने किसी राज्य का दौरा करते हुए इस तरह का रिस्पॉन्स आज तक नहीं झेला है जिस तरीके से पीएम मोदी को यहां पर झेलना पड़ा है। इसी के साथ यहां पर सालिल त्रिपाठी तीन से चार तस्वीरें ट्वीट करते हैं और यहां पर वो लिखते हैं कि there were lots of question for POTUS, यानी कि यहां पर उन्होंने जो बाइडेन के ट्विटर अकाउंट को टैग किया है और पूछा कि from concern people in New York about his dinner buddy tomorrow. तो यहाँ पर आपको बताया कि पीएम मोदी जो हैं आज स्टेट डिनर पर वो जाएंगे और उसी को लेकर यहाँ पर सवाल पूछा गया कि न्यूयॉर्क के जो कंसर्न लोग हैं वो जो बाइडेन के जो रात के खाने पर जिन्हें आमंत्रित किया है, जो उनके रात्रि भोज भोज के मित्र हैं, उनसे सवाल पूछ रहे हैं। यहाँ पर एक तस्वीर और देख रहे हैं जिसमें लिखा है कि Modi minister and senior BJP leader calls Mahatma Gandhi assassin a worthy son of India, यानी कि मोदी के सीनियर लीडर, बीजेपी के सीनियर लीडर ने महात्मा गांधी के हत्यारे को एक देश का मूल्य व्यक्ति बताया, देश का मूल्य बेटा बताया है। और नीचे लिखा है कि and Modi stayed silent which speaks volumes, यानी कि मोदी यहाँ पर चुप्पी बनाए रखे हैं। तो आप देख रहे हैं कि किस तरह का विरोध न्यूयॉर्क में हो रहा है। हालांकि इस तरह की चीज़ों का the live TV समर्थन नहीं करता है, हम इस तरह की चीज़ों का समर्थन नहीं करते हैं, लेकिन सवाल है कि ये इस तरह की नौबत आखिरकार आई ही क्यों? एक कहावत है कि जो आप करेंगे वही आपके सामने वापस लौट कर आएगा और बीजेपी के साथ, पीएम मोदी के साथ अमेरिका न्यूयॉर्क में वही हो रहा है। लगातार इस तरह की खबरें आ रही हैं कि पीएम मोदी के स्वागत में जो लोग खड़े हैं वो लोग नकली हैं, वो लोग कोई भारतीय मूल के नहीं बल्कि वहां पर घूमने आए हैं। लगातार इस तरह की चीजें कही जा रही हैं और अब तो न्यूयॉर्क में पीएम मोदी का जिस तरीके से विरोध हो रहा है वो भी आपके सामने है कि किस तरीके से पीएम मोदी से सवाल पूछे जा रहे हैं। पीएम मोदी को लेकर जो है कई तरह के गंभीर मुद्दे उठाए जा रहे हैं और न्यूयॉर्क की सड़कों पर इस तरीके से जो है पीएम मोदी का जबरदस्त विरोध देखने को मिल रहा है। कई तस्वीरें आपके सामने हैं, कुछ और तस्वीर आपको दिखाते हैं। इनमें से एक तस्वीर है जिसमें पीएम मोदी रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को गले लगाते हैं, जिसमें लिखा है, इसमें लिखा है कि क्या तुम्हें पता है भारत में रूसी तेल का आयात 2022 में 10 गुना बढ़ गया है। नीचे लिखा है जैसे जैसे यूक्रेन पीड़ित होता है भारत को लाभ होता है। और यहाँ पर वही हैशटैग दिया गया है, hashtag prime minister of India. तो यहाँ पर कई तस्वीरें शेयर की हैं। एक तस्वीर है जिसमें से जिसमें लिखा है कि मोदी से पूछे कि सैकड़ों भारतीय मानवाधिकार कार्यकर्ता को जेल में क्यों डाल दिया गया है, बुनियादी अधिकारों से उन्हें क्यों वंचित कर दिया गया है, उचित प्रक्रिया से क्यों इनकार कर दिया गया है, उन्हें आतंकवादी क्यों समझा गया है। नीचे लिखा है कि संयुक्त राष्ट्र विशेषज्ञों का कहना है कि भारतीय कार्यकर्ताओं के खिलाफ लगाए गए आरोप मानवाधिकार रक्षकों को चुप कराने का बहाना है। तो ये न्यूयॉर्क के जो कुछ ट्रक्स हैं जिसमें आप साफ-साफ देख रहे हैं कि किस तरीके से पीएम मोदी का विरोध साफ-साफ झलक रहा है। इन बिलबोर्ड्स में कई तरह के मुद्दे उठाए गए हैं, कई तरह के सवाल मोदी से पूछे गए हैं, जिनमें से पहलवानों का एक सवाल भी है और पहलवान लगातार जो है वो प्रदर्शन कर रहे हैं, लगातार बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ अपनी आवाज उठा रहे हैं और लगातार उसे लेकर आरोप लगा रहे हैं, जिसका मुद्दा विदेशों में भी देखने को मिल रहा है। तो यहाँ आप साफ-साफ देख रहे हैं कि जो आप करेंगे वही आपके सामने आएगा और इसे ही कर्मा कहते हैं। सोशल मीडिया पर तो लोग कह रहे हैं कि मोदी जी का डंका जो है वो किस तरीके से विदेशों में बज रहा है, ये भी देखने को मिल गया। तो गोदी मीडिया आपको ये सब नहीं दिखाएगा, लेकिन हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से विदेशों में लगातार पीएम मोदी के भव्य स्वागत के साथ-साथ लोगों का विरोध प्रदर्शन जो है उनके खिलाफ जबरदस्त हो रहा है। आप इस खबर को लेकर क्या सोचते हैं, जिस तरीके से न्यूयॉर्क में पहलवानों के प्रदर्शन को लेकर भी मोदी से सवाल पूछे जा रहे हैं और लगातार न्यूयॉर्क की सड़कों पर मोदी का विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, उसे लेकर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।
The live TV, सच सबसे आगे।